फ्रेंड, जैसे कि देख पा रहे हैं, आज मेरे पास आई है T V S Sport B S four वाला वर्जन और इसमें जो प्रॉब्लम है सातवें आसमान पे चढ़ी हुई है, प्रॉब्लम सॉल्व होने के लिए नाम नहीं ले रही है। इसमें जो प्रॉब्लम है करंट का इशू है। करंट का होता है कभी चला जाता है कभी आ जाता है। कहाँ से इशू है, क्या प्रॉब्लम है, सबसे पहले आपको दिखाते हैं कि इसमें करंट किस तरह से गायब होता है और कैसे गायब होता है और कहाँ पे टच करते हैं तो करंट फट से आ जाता है, फिर गायब हो जाता है, कुछ किलोमीटर चलती है फिर करंट छोड़ जाती है। तो क्या क्या चीज़ चेक करेंगे, कहाँ से प्रॉब्लम है, उसको कंप्लीट सॉर्ट आउट करेंगे और प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे। तो वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होगी। बी एस फोर वाला वर्जन है, इसकी वायरिंग अलग होती है, बी एस थ्री का अलग होती है, एच टी कॉइल इसका अलग होता है, इसमें टी सी आई यूनिट नहीं होता है। तो वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है, वीडियो में एंड तक बने रहिए। वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और मेरे चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। चलिए फट से वीडियो को शुरू करते हैं और आपको दिखाते हैं कैसे करंट मिस करती है। और एक जरा सा हम एच टी कॉइल को टच करेंगे, बी एस फोर वाला वर्जन है, सॉकेट को थोड़ा सा पुश करके रखेंगे तो करंट आता, सॉकेट छोड़ देते हैं तो करंट चला जाता है। तो एच टी कॉइल ख़राब है या वायरिंग लूज कनेक्शन है, उसी के बारे में कंप्लीट डिटेल में बात करेंगे। चलिए फट से आपको वीडियो को दिखाते हैं शुरू करके। करंट को चेक करने के लिए ये जो हमारा प्लग अडाप्टर है इसको ओपन करेंगे और इसको ओपन करने के बाद हमारा जो ignition है वो ऑन होना चाहिए। बी एस फोर में ये ज़्यादातर प्रॉब्लम आ रहा है। ये जो टॉपिक है सबसे हट के है। बी एस थ्री गाड़ियों में ये आपको देखने को नहीं मिलेगा, सिर्फ बी एस फोर वाला वर्जन में है। तो यहाँ पे जैसे इसका प्लग अडाप्टर खोल दिए और ये ignition हमारा ऑन होना चाहिए। ये देखिए ignition ऑन है और उसके बाद हम किक यूज करेंगे। किक यूज करो तो इसमें करंट शो नहीं कर रहा है, आपको एकदम क्लियर दिखाते हैं। तो इस सिचुएशन में क्या है करंट शो नहीं करता है क्योंकि इसका देखिए बैटरी डेड है, इंडिकेटर काम नहीं कर रहा, हॉर्न नहीं काम कर रहा और सेल्फ भी काम नहीं कर रहा। तो इस सिचुएशन में हम बैटरी का कनेक्शन हटाएंगे, फिर आपको चेक करके दिखाते हैं। तो बैटरी का कनेक्शन हटाने के लिए हमें जो सीट खोलना पड़ेगा, ज़्यादातर हम लोग यही प्रॉब्लम समझते हैं और तुरंत सॉल्व कर देते थे, सोचते थे बैटरी का प्रॉब्लम है, बट इसमें कुछ अलग है। ओपन करते हैं, ये खुल गया सीट और इसका बैटरी कनेक्शन हम हटाते हैं। तो दोस्तों बैटरी का कनेक्शन हटा दिए। बैटरी का क्या लोचा है इसके ऊपर हम अलग वीडियो बना रखे हैं, वो वीडियो नहीं देखे तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से जाकर आप देख सकते हैं। ये देखिए इसका बैटरी का कनेक्शन हटा दिए, अब हमारा करंट आएगा, बट कुछ किलोमीटर तक गाड़ी चलती है, एक से डेढ़ किलोमीटर, फिर गाड़ी का करंट गायब हो जाता है। कस्टमर भी इरिटेट हो रहे हैं, हम भी परेशान है कि इशू हो कहाँ से रही है। तो एक्चुअल जो प्रॉब्लम पता चला है वो आपको हम सेटिस्फाई होकर बता देते हैं। सबसे पहले इसके टैंक को ओपन करते हैं। टैंक को ओपन करने के लिए यहाँ पे एक ट्वेल्व एम एम का बोल्ट है, इसको ओपन करेंगे। तो टैंक उतार लिए हैं और अब आपको हम दिखाते हैं टैंक उतारने के बाद कहाँ से प्रॉब्लम होता है। ये बी एस फोर के जो एच टी कॉइल होता है इससे बहुत ज़्यादा इशू करता है। तो जब भी आपकी गाड़ी का जो करंट चला जाए फिर आ जाए, चला जाए आ जाए, इस तरह से प्रॉब्लम करती है। तो यहाँ पे जो एच टी कॉइल का ये सॉकेट है इसको सबसे पहले हम पेट्रोल से वॉश करेंगे। अगर बहुत समय क्या होता है कस्टमर भी इस तरह से चेक कर रहे थे कि ऊपर इस तरह से इस तरह जब हिलाते थे तो क्या होता था करंट आ जाता था। यहाँ पे आपको देख पा रहे हैं ये देखिए अभी करंट शो कर रहा है। फिर कभी क्या होगा कि थोड़ा सा भी सॉकेट हिल जाएगा तो ये करंट गायब हो जाती है, करंट आना बंद हो जाता है, गाड़ी स्टार्ट नहीं होती है। उस सिचुएशन में ज़्यादातर मैकेनिक का जो दिमाग जाता है कि बैटरी इसकी डेड हो गई, बैटरी इंस्टॉल कर लेते हैं या फिर और अदर चीज़ को काम कर लेते हैं, बट इसके ऊपर ध्यान नहीं जाता क्योंकि इसके अंदर टीसीआई यूनिट नहीं होता है। जो होता है यहीं पे H T coil, ignition coil जिसको बोलते हैं, इसी के अंदर सारा चीज़ रहता है। तो इसको थोड़ा सा हम पेट्रोल से वॉश करते हैं, उसके बाद देखते हैं कि इसके प्रॉब्लम, कुछ दूर गाड़ी चलाएंगे, प्रॉब्लम सॉल्व होती है तो ठीक, नहीं तो फिर एच टी कॉइल को रिप्लेसमेंट करेंगे। क्योंकि बस देखिए ये पूरा फुल टाइट होता है, बट ये जो थोड़ा सा हिलता है इसी से हो सकता है करंट छोड़ दे रही हो या मिस हो रही हो। तो सबसे पहले हो सकता है कार्बन आया हो, कार्बन को हम इससे रिलीज़ करते हैं, जहाँ पे पेट्रोल से वॉश करते हैं। फिर देखते हैं हमारी गाड़ी में करंट प्रॉपर आता है, गाड़ी हमारी रेगुलर स्टार्ट होती है तो ठीक, या फिर एच टी कॉइल का इशू होगा तो इसको कंप्लीट, थोड़ा हीट भी हो रही है तो हीट का रीज़न ये भी हो सकता है कि ख़राब हो गई हो। तो मल्टीमीटर से आप सिर्फ चेक कर सकते हो, वैसे आप कभी नहीं चेक कर पाइएगा क्योंकि फुल्ली डीसी बाइक है। तो इसको हम पहले पेट्रोल से वॉश करते हैं, फिर आगे का प्रोसेस बताते हैं। वीडियो में एंड तक बने रहिए, कंप्लीट डिटेल में पता चल जाएगा। क्योंकि इस तरह से मेरे पास बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आया जब मैंने सोचा कि एक वीडियो बना दे ताकि आप लोगों को पता चल सके कि बी एस फोर की स्पोर्ट में कहाँ से इशू होता है जो करंट चली जाता चली जाती है, आ जाती है करंट। तो इसमें सबसे पहले पेट्रोल से वॉश करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। तो करंट चेक करने से पहले स्पार्क प्लग को ओपन कर लेंगे ताकि ये ज़्यादातर प्रॉब्लम जब भी करती है, चलते चलते कभी भी बीच रोड में इस तरह से करंट छोड़ देगी, मतलब समझ में नहीं आएगा। और ज़्यादातर जब भी प्रॉब्लम आएगा बैटरी कनेक्शन हटाइए, करंट आ जाता है। कन्फ्यूजन मतलब ज़्यादा हो जाता है कि कभी बैटरी कनेक्शन हटाओ वहाँ से करंट आ जाएगा, तो कभी फिर एच टी कॉइल को ऊपर टच करो तो इस तरह से इशू करता है। तो पहले इसको वॉश करके देखते हैं, स्टार्टिंग प्रॉब्लम सॉल्व होगा तो ठीक, नहीं तो फिर एच टी कॉइल इंस्टॉल करेंगे। ज़्यादा इरिटेट कर रही है इसलिए हम सोचें कि एक वीडियो बना दें। और इस टॉपिक के ऊपर बहुत सारे भाई कमेंट कर रहे थे कि ये जो बी एस फोर की स्टोव बी एस थ्री में नहीं है क्योंकि उसमें कपलर है, इस तरह से सॉकेट बना हुआ नहीं है, इधर से दो वायर निकला हुआ है। तो इसको वॉश कर लिए, थोड़ा सा इसको सुखा लेते हैं, फिर हम दिखाते हैं इसमें करंट और स्टार्टिंग प्रॉब्लम सॉल्व होती है या नहीं। पेट्रोल से वॉश कर दिया, अब इसको थोड़ा सा सूखने का हम वेट करते हैं ताकि कहीं से शॉर्ट ना हो। ये सूख जाएगा कंप्लीट, फिर इसको हम लगाने के बाद करंट चेक करेंगे, करंट प्रॉपर होगा। जब फिर कभी कभी करंट आ जाता है, मतलब बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन होता है। जो मेरे पास रिजल्ट आएगा आपको हम वही बता देंगे ताकि नेक्स्ट टाइम आप कहीं प्रॉब्लम में फंसे ना। इसको वॉश किए, अब इसको लगाने के बाद देखिए कभी करंट आ जाएगा कभी नहीं भी आएगा। तो इस जगह पे आप चेक करें तो इसमें हल्का हल्का करंट आ रहा है इस जगह पे। ये जो ट्वेल्व एम एम का बोल्ट है यहाँ पे करंट शो कर रहा है। ज़्यादा करंट क्यों नहीं शो कर रहा है, क्योंकि इसका बैटरी का कनेक्शन हटा दिए हैं। और ये टी वी एस की ऐसी बाइकें होती है जब तक बैटरी का कनेक्शन नहीं हटाओगे तब तक करंट आपका प्रॉपर नहीं दिखेगा, यानी 12 वोल्ट का करंट ignition में आना ही चाहिए, जब भी करंट पूरा प्रॉपर दिखेगा नॉर्मल बाइक की तरफ। तो इसमें अभी करंट दिख रहा है, गाड़ी स्टार्ट भी होगी। तो चलिए सबसे पहले आपको हम गाड़ी को स्टार्ट करके दिखाते हैं। स्पार्क प्लग को इंस्टॉल करते हैं, फिर स्टार्ट करके देखते हैं कुछ दूर रन करके, अगर फिर भी मिसिंग यानी करंट छोड़ देगी गाड़ी चलते चलते, तो उसके बाद हम क्या करेंगे, एच टी कॉइल को चेंज कर देंगे, क्योंकि इतनी ज़्यादा परेशानी होने के बाद इस तरह ऊपर करके इसको रखोगे करंट आ जाएगा, छोड़ दोगे करंट गायब। तो कपलर लूज होगा या फिर एच टी कॉइल ख़राब होगा। तो पहले तो इस सब जितना सोल्यूशन होता है निकाल लेते हैं, नहीं तो फिर complete H T coil replacement कर देंगे। तो इसको हम स्टार्ट मार के देखते हैं। बाइक स्टार्ट हो रही है लेकिन करंट एक जरा सा नहीं दिख रहा है, एकदम माइनर करंट दे रहा है, लो वोल्टेज में दे रहा है। तो इसका तो टीसीआई है नहीं जो इस पर हम शक ले जाएं, ना इसका स्टार्टिंग कॉइल है अंदर, सिर्फ लाइटिंग का कॉइल है, पिकअप कॉइल है। तो सारा डॉट जो जाता है हमारा एच टी कॉइल के ऊपर जाता है। तो हम क्या करेंगे, अब टाइम वेस्ट नहीं करेंगे क्योंकि बहुत ज़्यादा परेशान कर चुकी है। तो इसमें हम क्या करेंगे, न्यू एच टी कॉइल इंस्टॉल करेंगे, उसका एक्चुअल प्राइस बताएंगे कितना प्राइस है, और इसका जो स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं पार्ट नंबर। चलिए फट से नया एच टी कॉइल इंस्टॉल करते हैं, क्योंकि इतनी इससे ज़्यादा परेशानी का होगा, कस्टमर बहुत ज़्यादा इरिटेट हो रहे हैं, बीच रास्ते में कभी भी बंद हो जा रही। तो आपके पास इस तरह से प्रॉब्लम आता है तो सोल्यूशन इसी तरह से निकालना है। पहले कपलर वगैरह वॉश करना है, या फिर इस तरह से इसको यहाँ पे ऊपर आपको शायद नहीं दिख पा रहा, आपको हम आइडिया बता देते हैं क्या क्या चीज़ चेक कर लेना है। यहाँ पे इस तरह से इंस्टॉल करने के बाद एक वायर इधर से और एक वायर इधर से लपेट के और यहाँ बांध देना है। फिर उससे क्या होगा, सोल्यूशन निकल सकता है, ये कपलर लूज नहीं पड़ेगा। लूज पड़ता है तो करंट वीक पड़ जाता है। सबसे पहले हम क्या करेंगे, एच टी कॉइल नया इंस्टॉल करेंगे। तो दोस्तों ये रहा इसका new H T coil, stickering आप देख पा रहे होंगे। ये पार्ट नंबर के ऊपर ये बारह से पाँच नंबर का है, और यहाँ पे आपको दिख पा रहा होगा दस सौ बारह नंबर, यानी इसके बाद इसकी शायद मैन्युफैक्चरिंग हुई होगी मेरे यहाँ पे इसका पार्ट नंबर। ये इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, B S four A H O यानी आहो डिसेबल, इसका मतलब ये होता है यहाँ पे ए एच ओ लिखा मिल जाएगा, ऑटोमेटिक हेडलैम्प ऑन, ये मतलब बी एस फोर वाला वर्जन है, ऑटोमेटिक जिसका हेडलैम्प ऑन होगा बस वही बाइक में लगेगी। पार्ट नंबर यहाँ से स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, और इसका जो प्राइस है नीचे डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दिए हैं। तो इसको हम यहाँ पे इंस्टॉल करेंगे और फट से हम गाड़ी को स्टार्ट मार के चेक करेंगे।
तो दोस्तों सारा प्रॉब्लम जो हमारा एच टी कॉयल का हो सकता है। देखिए मैं भी कंफर्म नहीं हूँ कि कम कंप्लीट प्रॉब्लम एच टी कॉयल का होगा, बट इसी को हम कंप्लीट इंस्टॉल करेंगे क्योंकि बहुत ज़्यादा इरिटेट कर रही है। तो दोस्तों इस तरह से आप प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो वीडियो उम्मीद करते हैं अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और मेरे चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि पर डे इसी तरह से टेक्निकल वीडियो लाते रहें। और कोई भी टॉपिक के ऊपर वीडियो चाहिए तो नीचे फट से डिस्क्रिप्शन में कमेंट कर दीजिए नीचे, ताकि आप लोग को उस टॉपिक के ऊपर वीडियो बना दें। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thanks for watching. ये एच टी कॉइल यहाँ से रिमूव करेंगे और उसको इंस्टॉल करेंगे, यही इसका इशू था। और आप अगर पहले इसको चेंज करने से पहले एक बार वायर वगैरह इसमें टाइट करके बांध दें ताकि आप लोग को प्रॉब्लम कंप्लीट चेंज ना करना पड़ेगा, क्योंकि इसका बहुत ज़्यादा प्राइस है, अभी मेंशन नहीं कर रहे हैं। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thanks for watching.